नमस्कार, आप देख रहे हैं सबसे बड़ा सवाल और मैं हूं आपके साथ वक्ता। महाराष्ट्र सरकार में इस वक्त AghadiSarkaar के हाल बेहाल हैं, क्योंकि लगातार उद्धव सरकार को झटके पर झटके लग रहे हैं। परमवीर सिंह और Sachin Vaze को Chandiwal commission बुलाया गया था, दोनों से पूछताछ हुई, पर साथ ही साथ खबर ये भी आई कि परमवीर और Sachin Vaze की एक सीक्रेट मुलाकात हुई है और ये मुलाकात एक घंटे तक चली। इस मुलाकात पर आखिर उद्धव सरकार क्यों बौखला रही है, क्यों उद्धव सरकार कार्रवाई के मूड में दिख रही है, पर सबसे बड़ा सवाल आखिर मुलाकात क्यों हुई, क्या हुआ इस मुलाकात में, इसी पर बातचीत के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Capital TV की news editor Tripti Shrivastava ji. Ma'am, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
Ma'am, सबसे बड़ा सवाल, ये मुलाकात के क्या मायने हैं और उद्धव सरकार के पेट में इतना दर्द क्यों हो रहा है कि इस मुलाकात की जांच बिठा दी?
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि उद्धव सरकार जो ये कह रही है कि इसकी जांच की जानी चाहिए कि Sachin Vaze और परमवीर सिंह मिले। अब कुछ लोग कह रहे हैं एक घंटे हुई, कुछ कह रहे हैं कुछ मिनट हुई, जितनी भी देर अगर ये मुलाकात हुई है, हुई होगी तभी उद्धव सरकार परेशान हो रही है और जांच की बात कर रही है। तो यहाँ पर सवाल ये उठता है कि भाई Sachin Vaze को जेल से लाया गया था Chandiwal commission के सामने, वो तो जेल में है, जेल अथॉरिटी महाराष्ट्र की है, यानी महाराष्ट्र की पुलिस ही लेकर आई थी, तो अंदर वो किस तरह से मिल लिए ये बात हो गई।
हम्म। हम्म।
क्या ये संभव है कि वो दोनों आपस में मिले और जिनको अगर मिलना नहीं था, जैसा कि उद्धव सरकार को इस चीज़ से तकलीफ हो रही है, इसका मतलब कि उन दोनों को आपस में आमने सामने मिलना नहीं था, तो क्या ये तय और सोची समझी रणनीति के तहत हुआ है या इसमें कोई और भी शामिल है?
जी। हम्म। जी।
ये चीज़ें बहुत बड़ा सवाल सबसे पहले खड़ा करती है कि जब पुलिस आपकी लेकर गई थी, Sachin Vaze कस्टडी के अंदर था और उसके बाद वहां पेश हुआ, और Chandiwal commission में अगर वो दोनों आमने सामने मिलके एक घंटा अगर वो बोल रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो फिर पुलिस आपकी क्या कर रही थी वहां पर?
जी।
उसका भी तो काम है ना, वो परमिशन नहीं मांगेगी कि आप अगर बात कर रहे हैं आपके पास राइट परमिशन है या नहीं है, आप किसकी परमिशन से बात कर रहे हैं।
हम्म।
तो ये जो सवाल है सबसे पहले तो महाराष्ट्र सरकार को अपनी पुलिस से करना चाहिए कि ये भी आपके होते हुए एक घंटे कैसे मिल लिए। आमने सामने टकरा जाए, हाय हेलो करे तो भी समझ में आता है, लेकिन एक घंटे की बातचीत की अगर बात निकल रही है तो फिर उसके लिए सबसे पहले वही है। दूसरा यह है कि इस मुलाकात से महाराष्ट्र सरकार को इतनी धक धक क्यों हो रही है?
जी।
वो इसलिए हो रही है क्योंकि ये पूरा मामला गृह मंत्री जो रह चुके हैं Anil Deshmukh, उनके वसूली कांड का है। वसूली कांड का ये पूरा मामला Sachin Vaze की गिरफ्तारी के बाद से खुला है। Sachin Vaze ने तो जो बताया सो बताया, लेकिन सीधे सीधे Anil Deshmukh का नाम परमबीर सिंह ने लिया है। दोनों की ही जान को खतरा रहा है। अब Sachin Vaze चूंकि एनआईए की कस्टडी में है तो वो एक तरह से देखा जाए कि एनआईए के ऊपर सुरक्षा की जिम्मेदारी बनती है और वो जेल में भी है।
हम्म।
परमबीर सिंह जो कि लगातार ये बोलते रहे हैं कि उन्हें महाराष्ट्र में आने से डर लगता है और महाराष्ट्र में अपनी ही वही महाराष्ट्र पुलिस जिसके वो कमिश्नर रहे थे उससे जान का खतरा है, और सुप्रीम कोर्ट से जब उन्हें राहत मिली, उनको प्रोटेक्शन मिली, तब कहीं जाकर वो महाराष्ट्र पहुंचे हैं और आज बिल्कुल धड़ल्ले से घूम रहे हैं।
हम्म।
आज उन्हें किसी से डर नहीं लग रहा क्योंकि भले ही सुप्रीम कोर्ट से गिरफ्तारी से राहत है, लेकिन जान का खतरा तो तब भी बना ही होगा।
जी।
तो ये जो पूरा सीन चल रहा है ये सब कुछ स्क्रिप्टेड है। Sachin Vaze से अगर एक घंटे वो बातचीत कर रहे हैं परमबीर सिंह तो वो ऐसा अनजाने में नहीं हो रहा है, बाकायदा सोची समझी प्लानिंग के तहत हो रहा है। और महाराष्ट्र सरकार को सबसे बड़ा डर यही सता रहा है कि जिस Anil Deshmukh को बचाने के लिए ये सब कुछ वो कर रहे हैं, पाक साफ दिखाने के लिए, कहीं Sachin Vaze और परमबीर सिंह आपस में मिलकर कोई ऐसी डील ना कर ले जिससे उनका जो बनाया हुआ खेल है वो बिगड़ जाए।
जी मैम।
और इस चीज के लिए उनको जो घबराहट हो रही है ना, परमबीर सिंह बहुत शातिर अधिकारी रहे हैं, पुलिस में इतने साल रहे हैं और Mumbai Police के कमिश्नर रहे हैं, और किस किस तरह का उनका रिकॉर्ड रहा है ये आप सबको बताने की जरूरत नहीं, आप पिछले वीडियोस में भी देखिए बताया गया है कि कैसा उनका रिकॉर्ड रहा है। तो वो अगर कोई चाल चल रहे हैं तो उनसे डर महाराष्ट्र सरकार को भी लगता है। और Anil Deshmukh के अंदर जाने से या जेल जाने से सिर्फ Anil Deshmukh के ऊपर तलवार नहीं है, Anil Deshmukh के भी तो मुंह से मुख से कुछ बात निकलेगी, कई नाम निकलेंगे भाई।
निकल जी।
अब जब वो फंसेंगे तो वो अपने साथ चार नाम और लेंगे जब उन्हें कोई नहीं बचा रहा है, तो वो तमाम चीज़ें हैं। और ये जो मुलाकात है, क्योंकि यही दो की पर्सन है, मेन अक्यूज्ड अगर कहा जाए पूरे मामले में महाराष्ट्र सरकार की नज़र में, तो यही दो हैं जिन्होंने उनके मंत्री को जेल भिजवा दिया है।
हम्म। जी।
इसलिए इनकी मुलाकात अगर हुई है और आपस में क्या बात हुई है ये जानने की कुलबुलाहट महाराष्ट्र सरकार में है, क्योंकि अगर इन दोनों ने कोई बात तय कर ली जो कि आप बिना परमिशन के मिल नहीं सकते Sachin Vaze से, अगर परमबीर सिंह और Sachin Vaze आपस में मिल रहे हैं और अगर कोई डील इनके बीच में हो गई है और वो उद्धव सरकार के खिलाफ जाती है या Anil Deshmukh के खिलाफ जाती है तो इनकी मुसीबत बढ़ सकती है।
हम्म।
और यही वजह है कि ये जांच की बात कर रहे हैं और ये पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर कौन है जो इस तरह की मुलाकात करवा रहा है और परमबीर सिंह का साथ दे रहा है।
अभी तक तृप्ति जी, परमवीर सिंह को मुंबई आने से डर लग रहा था, उनको अपनी जान का खतरा था, लेकिन अब वो मुंबई आ भी गए हैं और खुलेआम घूम रहे हैं, अब उन्हें किसी चीज का डर क्यों नहीं है?
उनको पहला डर तो वो सुप्रीम कोर्ट से सबसे ज़्यादा डर जो ये था कि गिरफ्तारी का डर था, तो वो भले डर मिट गया हो, लेकिन परमबीर सिंह जिस तरह से मुंबई पहुंचे हैं, क्राइम ब्रांच के सामने पेश हुए, उन्होंने कहा मैं पूरी तरह से सहयोग करूंगा, पहले नहीं कर रहे थे वो सहयोग, अब उधर से भी उनको एक तरह से जो राहत मिलती नज़र आ रही है।
गिरफ्तार जी। हम्म।
ये एक बहुत बड़ा खेल होता है, इतना आसान नहीं होता कि एक मंत्री का आपने नाम ले दिया, चिट्ठी लिख दी और बाद में ये भी कहा कि पहले Chandiwal commission के सामने आने से पहले ये भी खबर आई थी कि परमबीर सिंह ने ये भी कहा था कि उनके पास कोई प्रूफ नहीं है, बस उन्होंने सुनी सुनाई बातों पे ये बोला था कि Anil Deshmukh ने सौ करोड़ की उगाही की बात कही थी।
हम्म। जी।
तो अगर वो इस तरह की बातें कर रहे हैं तो परमबीर सिंह जानते हैं कि वो क्या कर रहे हैं और बहुत सोच समझ के कर रहे हैं और किसके लिए कर रहे हैं, बस ये अभी साफ नहीं है। ये तब साफ होगा जब Anil Deshmukh के ऊपर ये केस चलेगा और परमबीर सिंह की गवाही इसमें सामने आएगी।
जी।
अब परमबीर सिंह किसका साथ देते हैं इससे ये पता लग जाएगा कि परमबीर सिंह किसके लिए काम कर रहे हैं।
जी जी। तृप्ति जी, Sachin Vaze और परमवीर की अगर एक घंटे मुलाकात चली है तो आपको क्या लगता है ऐसी क्या बातें डिस्कस हुई होंगी या किसको फंसाने का या किसको छुड़वाने का क्या प्लान कैसे बना होगा?
देखिए, बात जहां तक फंसाने की, तो Sachin Vaze के पास तो अब कुछ बचा नहीं है। Sachin Vaze तो खुद बुरी तरह से फंसा हुआ है और पूरे सबूतों के साथ फंसा हुआ है। उसके खिलाफ जो मामला बना है, जो एनआईए ने एंटीलिया केस में बनाया है, वो अपने आप में इतना पुख्ता है कि Sachin Vaze को पता है कि वो बच नहीं पाएगा।
जी।
लेकिन यहाँ परमबीर सिंह ऐसे हैं जिनके कहने पर Anil Deshmukh अंदर गए हैं और ये बात हमें नहीं भूलनी चाहिए कि Sachin Vaze के बॉस परमबीर सिंह ही थे, परमबीर सिंह के बॉस थे Anil Deshmukh.
हम्म।
तो अगर ये बात की जा रही है कि Sachin Vaze डायरेक्ट रिपोर्ट करते थे, करता था Anil Deshmukh को, तो परमबीर सिंह का नाम बीच में नहीं आएगा।
जी।
और परमबीर सिंह ये जानता है कि अगर Sachin Vaze ने ये बोल दिया कि परमबीर सिंह थे जो बीच में शामिल थे और उसके बाद जो, जो भी उगाही का काम होता था तो जो Anil Deshmukh के लिए होता था, वो पूरी जानकारी परमबीर सिंह को थी या परमबीर सिंह को इसका पूरा संज्ञान था या वो भी इसमें शामिल थे। अगर वो ये बात बोल देता है तो ये जो परमबीर सिंह इल्जाम लगा रहे हैं, चिट्ठियां लिख रहे हैं, तो ये फिर उसके बाद ये भी अक्यूज्ड में शामिल हो जाएंगे और जेल के अंदर जा सकते हैं। तो बहुत मुमकिन है कि Sachin Vaze से इस बारे में कोई बात की हो परमबीर सिंह ने कि भाई जो मामला चल रहा है उसमें मेरा नाम किसी तरह ना आए, क्योंकि इस वक्त परमबीर सिंह खुद को बचाने में लगे हुए हैं।
जी।
उनका जो मकसद था कि वो उस टाइम पे भी फंसने वाले थे, इसीलिए Anil Deshmukh का नाम लिया था। और इस वक्त Sachin Vaze एक ऐसी कड़ी है जो अगर ये बोल देता है कि हाँ ये मामला है और अगर इसमें परमबीर सिंह है, इनको पूरी जानकारी थी और इनके कहने पे ही सब कुछ हो रहा था, तो परमबीर सिंह को कोई नहीं बचा सकता। और यही चीज परमबीर सिंह को परेशान कर रही होगी और यही वजह है कि मीटिंग किसी तरह फिक्स की गई होगी।
जी, Anil Deshmukh की भी 14 दिन की न्यायिक हिरासत को बढ़ा दिया गया है और उनकी घर की रेकी वेकी भी की जा रही है, बहुत सारे उन पर इल्जाम लगाए जा रहे हैं। अब आगे क्या होने वाला है?
देखिए, Anil Deshmukh इस वक्त जुडिशियल कस्टडी में है, जो जांच उनके ऊपर चल रही है और जिस तरह के सबूत उनके खिलाफ मिल रहे हैं, तो फिलहाल तो ये नहीं लगता कि राहत मिलेगी।
जी।
अब ऐसे में अगर परमबीर सिंह ये बोल देते हैं कि 100 करोड़ की उगाही का जो मैंने इल्ज़ाम लगाया था, आरोप लगाया था, वो तो झूठा था, या वो वापस ले लेते हैं उसको, तो फिर थोड़े Anil Deshmukh को इस बात से राहत मिल सकती है कि उगाही का मामला उनके ऊपर से हट जाएगा।
जी।
लेकिन इसमें Sachin Vaze की भूमिका भी बहुत अहम होगी, क्योंकि सारा खेल Sachin Vaze के थ्रू किया जा रहा था, ये कहा जा रहा है।
हम्म।
और इसीलिए ये तीनों लोग जो हैं, Anil Deshmukh, Sachin Vaze और परमबीर सिंह, ये तीन कड़ियां हैं जिनको जोड़ने का काम जो है एजेंसियां कर रही हैं और इसी कड़ी में आपस में कोई डील ना हो जाए इस पे नजर रखे हुए हैं। अब इसको लेकर उद्धव सरकार को डर यह है कि परमबीर सिंह ने जो आरोप लगाए वो उस पर अड़े रहते और साबित कर देते हैं, तो उनके जो सरकार के मंत्री रहे Anil Deshmukh, उनकी मुसीबत बढ़ेगी और अगर Anil Deshmukh की मुसीबत बढ़ी तो पूरी सरकार की मुसीबत बढ़ना तय है। और जिस तरह का सिनेरियो इस वक्त महाराष्ट्र में बन रहा है वो साफ दिखा रहा है कि महाराष्ट्र सरकार के अंदर काफी चीजें हिल रही हैं, एक भूचाल की सुगबुगाहट साफ दिखाई दे रही है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
जैसे ही ये खबर उद्धव सरकार के कानों तक पहुंची कि Sachin Vaze और परमवीर सिंह ने एक केबिन में बैठकर करीब घंटे भर बातचीत की है, उसके तुरंत बाद Mumbai Police हरकत में आई और आखिर कैसे इन लोगों ने मुलाकात की, किसके कहने पर मुलाकात हुई, इसे जानने के लिए Mumbai Police की एक टीम Chandiwal Commission की इमारत में पहुंची और ये पता करने की कोशिश कर रही है कि आखिर इस मुलाकात के पीछे क्या राज है। साथ ही परमवीर और वाजे मिलकर सरकार को डुबोने के पूरे मूड में दिख रहे हैं। फिलहाल दीजिए इजाजत, बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।